दोस्तो बिंदा चैनल में आपका फागत है आज मैं आपको लेके आई हूँ दरगा अज़र्ट ख्वाज़ा पुतुब दिन वक्तियार काकी का जो कि यहां महरौली में इसकी था है और यहां पे बगल में ही यहीं का ख्वाज़ा है और इसमें लोग रोस्तो दर्सन आपकी क परियतक जो घूमने आते हैं वह आते हैं यहां पर बहुत सारे लोग आते हैं और महरावली में यह इस्तित है साउड डेली में और यह आपका दोस्तों इंट्रेंस एरिया है मस्जिद के तरफ जाने की चुकि यह बहुत ही पुराना किला है हज्रत सहब का तो यहां के जो रखाओ के लिए जो भी सरकार के अंडर में काम होता है वो होने रहा है प्रॉपर तो थोड़ा सा पुराना सा लग रहा है हलांकि यह नैचुरल और एक्चुल जो है वह है बिल्कुल और इसके अंदर का जो एरिया है दोस्तों वह कहते हैं कि यह यहां पर कुतोब दिन जी का जो है वह हमारा यहां पर उनका शब को दफनाया गया था और उसके उपर यह किला जो है सो बना है और इसके चारों तरफ का जो एरिया है वह बिल्कुल ही खुला-खुला सा है और यह उनका मजार है अंदर दोस्तों तो अभी तो जाना अलाव नहीं है बट बाहर बाहर म यह लोग सारे बैठे हुए हैं और थोड़ा रख रखाओ की कमी की वज़ा से जो है सो पुराणा सा हो गया है और यहां के जो मरम्मत और जो भी चोटी-मोटी काम है वो हो नहीं रहा है प्रॉपर तरीके से लोग घूमने आते हैं अपने दोस्तों के साथ रहते हैं यहां अच्छी खिली-खिली सी धूप है लोग यहां आते हैं गोंते हैं और जो है तो धूप लगाते हैं और इसके आसपास का जो एरिया है वोगी सरकारी दिल्ली सरकार के अंडर ही आती है तो वहां भी रेसिदेंस का तो कोई नामो निसान नहीं है इस किला के मस्जिद के बगल में पूरा ही खुला खुला सा है और यहां पे बावडी सी थी जो की अंदर से जो यहां पे मजार है वो इंटरनल एक रास्ता था पहले कहते हैं कि एक जगह से दूसरी जगह जा सकते हैं कि दोस्तों यहां से जो एडिकता है वो भी अहां से खड़े होके आप देख सकते हैं और कि यह महरौली में इस्तित हैं नियर बस स्टेंड के पास और यह मजार के अंदर का दृश्य है और पुराना वो गया है कोई कलर फ्लेंट हो नहीं पा रही है प्रॉपर और इसी से लगा हुआ दोस्तों महरौली टर्मिनल है टर्मिनल जो है महरौली टर्मिनल वो महरौली जो ख्वाजा कुतुबुद्दिन साहब के मजार के पास ही है और यहां से हर एरिया के लिए बसें मिल जाती है यह मार्केट एरिया है दोस्त मोबाइल के रहे अगरवाल और अर East तर आराम रिज्टोरेंट के सब यहँं!! और शुमजार का अंटर्नल एरिया है यह मजार के चारों तरफ कोछुला एरियाह को और इस खुले देको तो कई सारे लोग आए हां यहां पर ढूप लगाने के लिए ढूप खाते हैं यहां पर यह दोस्तों और बहुत ही अच्छा लगता है और दोस्तों आपको मेरा यह वीडियो कैसा लगा आप मुझे कमेंट्स में जरूर बताएं इसे लाइक करें सब्सक्राइब करें और बेल आइकन जरूर दबाएं धन्यवाद